अस्तालाम अलेकुम स्टूदेंट्स आई होब यू आल डूइंग वैल तुदेश अबर लेक्चर टू और चैप्टर 3 3.1 मैंने आप लोगों को इंट्रोडक्शन लेक्चर में काफी चीज़े एक्स्प्रेइन कर दी हैं इस चैप्टर के बारे में आपकी जो कुछ चीज़ें रहे गई हैं वह साथ साथ जब हम कोश्चन करते रहेंगे मैं साथ साथ एक प्रेइग भी करती रहूंगी यहां पर हम लोगों के पास Q1 के अंदर बोल रहे हैं Classify the following quantities as scalar and vector हम लोग classify करके ठीखाने के यहां पर scalar कौन सी है और vector कौन सी है तो मैंने इंट्रोडक्शन के स्टार्टिंग में आप लोगों को उससे पहले यही बतायता है कि vector क्या होता है स्केलर बोलते हैं और वो quantities जिसके अदर हम लोगों को direction और magnitude दोनों पता उससे हम लोग वेक्टर बोलते हैं तो यहां पर जो सबसे पहले हम लोगों को दिया है force तो force क्या होती है अब हम कुवात किसी जब भी हम लगाएंगे तो किसी ना किसी direction में लगाएंगे ना चाहे वो negative वो positive होगी कोई भी direction हो पर उसमें कोई direction होगी तो इसलिए जो हमारा force है वो क्या हो जाएगा vector फिर उसके बाद में next हमारे पास speed अब speed क्या होगी यह समझो कि हमारी speed है हम कोई distance cover करने है सब्सकुंष इसने अगर हम लोक तो loti speed होगी तो कि सब्सक्राइब और विलोसिटी होगी तो शक्राइब लोसिटी होगी क्या होगी यह व्योसिज़ोगी यहांपर क्या प्रीशिच अगर धिने अनुर्झ रिमस्ते चैन्राइब होगी दालमि समलतों चाहिव हेक्टर है तो यह भी क्या धाइग वेक्टर हो जाएगी ठकने है पहले हमारे हatter पास एरिया फॉरी फिर उसके बात में हमारे पास अगले acceleration. Acceleration क्या होगी? जब हमारे पास velocity होगी तो उसके अंदर लाजिम है कि कोई हमारे पास acceleration भी हो. तो इसलिए acceleration भी क्या है? हमारे पास vector quantity है. अचा वर्ड. अब जो वर्ड है, हम रोगों को वर्ड का नहीं पता कि अब कोई काम हो रहा है, वो कौंसी direction में हो रहा है, कैसे हो रहा है, वो सब कुछ नहीं पता. तो इसलिए ये भी क्या हो जाएगी? हमारे पास scalar quantity हो जाएगी. तो इसलिए पास हमारे पास volume है. वेट का formula सबको याद होगा, W is equals to mg. अब जब gravity आ रही है, तो हमारे पास downward direction होगी हमेशा उसकी. तो जब यहां पर हमें direction पता है, तो यह क्या हो जाएगी हमारी vector quantity हो जाएगी. अच्छा, अब मास जो है, अब किस तरह का मास है, क्या direction वो सब हमें नहीं पता है, इसके अंदर पे इसलिए यह क्या हो जाएगी हमारी scalar quantity हो जाएगी. तो बसके, परस question बहुत हीजी था, हो सकते है कि कोई MT usage से related आजाएगी, बागी यह सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए. इसके बाद जो हमारा next question है ना, उसको करने के लिए पहले में आप लोगों को मैंने जाहतना introduction दिया था, उसके आगे से थोड़ा सा question ने explain करूंगी, उसके फॉर्मला लगाना है, तो पहले में आपको फॉर्मला दिखा देती हूँ, किस तरह से लग रहा है फिर उसके बाद करते हैं, अच्छा जो हमारे पास question number two है ना, उसके अंदर हम लोगों को बोला जा रहा है, बोला जा रहा है के, यहां लिखावा है, write the vector pq in the form xi plus yj के अंदर लिखे दिखा, हम लोगों को vector निये में pq के, अब उसको लिखने का क्या तरीका होता है, वो हम उपड़ देख लेते हैं, यहां पर हमें दिया हुआ है उसका, यहां पर लिखावा है, यहां पर देखो अगर, यह इस जगहा पर, यहां पर हमें लिखावा है के magnitude निकालने के लिए क्या करना होता है, magnitude को हम बात में देखेंगे, अभी हम यहां पर देखते हैं, कि लेट P and Q are the point in the XY plane के ओपर, PQ दो points दीए हैं हम लोगों को, हम लोगों को, PQ वेक्टर को इस फॉर्म में लिखना है, इसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला यह है, मैं यहां पर question के साथ solve पड़ती हूँ और आप लोगों को दिखा लेगी, लेगे क्योंकि उसमें साथी साथम हो गई थी, तो इस परह से बंद हो जाए, तो यहां पर हमारे पास जो P है, उसको हम लोग लेंगे, X1, Y1 के तौर पर, जो हमारे पास Q है, उसको हम लोग लेंगे, X2, Y2 के तौर पर, अच्छा, अब हम लोग method को use करेंगे, now, we know that, PQ किसके equal है, PQ equal होता है, X2 minus X1i के, और, plus Y2 minus Y1, J, हमें इसी फॉर्म में लिखके दिखाना है, X को I की फॉर्म में, और Y को जो है, वो J की फॉर्म में, उसके लिए हमारे पास यह फॉर्मुला है, सही है, तो अब हम क्या करेंगे, कि, यहां पर हमारे पास, अब यह क्या है, X2, यह है X1, तो, minus 4, minus 4, I, अब यह Y2, Y1, 5 minus 6, J, तो यह कितना हो गया, minus का 8, I, plus minus का 1, J, plus minus, minus, यह क्या हो जाएगा, minus का 8, और minus का J, तो यह हो गया, हमारे पास, अच्छा, अब इसके बाकी के पार्ट भी, बहुत हीज़ी है, सेम ऐसे ही होगी, एक दो में कर दे कियों, फिर बाकी आप लोगे खुद कर ले, तो हमारे पास, इसका question number जो 2 है, उसके अंदर हम लोगों को भी P और Q दिएवे, P क्या हो जाएगा हमारा, तो मतब मेंचन ही है, तो P के वेक्टर को हम क्या बोलेंगे, अब X1 और Y1 और Q को हम क्या बोलेंगे, X2 और Y2, Now, we know that PQ is equal to X2 minus X1, Y2 minus Y1, J, अब X2 क्या है हमारे पास, 10 और X1 क्या है हमारे पास, minus का 5 upon 2, minus minus क्या हो जाएगा, plus 5 upon 2, Y2 है 8, Y1 है 9, J, अब यहाँ पर हमारे पास क्या होगा, कि 2 का LC हम लेंगे, 2 यहाँ पर हो जाएगा, 20 plus 5, I, और यहाँ पर बीच में, plus, plus, यह हो जाएगा, minus का 1, J8 में से, 9 गया है तो minus का 1, अभी कितना हो जाएगा, 25 upon 2, I, और यह कितना हो जाएगा, हमारे पास, minus का J, answer, P, बहुत यहीज़ी है, अच्छा, इसके जो दूसरे पार्ट है, वो आप लोगो खुद कर ले, यह बहुत यहीज़ी है, तो नेक्स लेट्चर से, मैं कोशिच करूँगी, जल्दी जल्दी से, कमप्यूट होए, तो नेक्स लेट्चर में, इंशालता हम इसका, कोशिचर नबर 3 देखेंगे, तो जब तक के लिए, लाप पस, की जल्दी है,